प्याज की कीमत दिवाली तक कम होने की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं है मान नगरों में प्याज की खुद्रक कीमत 60 रुबे प्रदी किलो तक है बे मौसम बारिश के कारण आपूर्थी बादित हुई है जिसके कारण कीमत कम होने की उम्मीदों को जटका लगा है प्याज के साथ ही टमाटर और सबजियों जैसे की पत्ता गोबी और लौकी की कीमतों में भी बढ़ोतरी हुई है जिससे किचन का पूरा बजट ही बिगड़ गया है कारुबारियों का क्याना है कि दिसंबर तक प्याज की कीमतों को प्रवावित करने वाला प्रमुक कारक मौसम बना रहेगा जब नई फसल की आवक समाने रूप से अपने चरम पर होती है अगर मौसम खराब होता रहा तो सबजियों की कीमत और बढ़ सकती है हाला कि अगर मौसम ठीक रहा तो दिवाली तक कीमतें स्थिर रह सकती है नासिक के लासल गाव बाजार में पिछले एक महिने में थोक प्याज की कीमतें दो गुनी से अधिक हो गई है जो वर्तमान में दिल्ली को प्याज का सबसे बड़ा अपूर्ती करता है नासल गाव बाजार में उसत थोक मूले 16 सितंबर को 14 रुपे 75 पैसे प्रतिक किलोग्राम से बढ़कर 16 अक्टूबर को 33 रुपे 40 पैसे प्रतिक किलोग्राम हो गया जो की 120 फीजदी अधिक है वहीं बैंगलोरू APMC में प्याज की कीमते 8 सितंबर को 10 रुपे किलो से बढ़कर 13 अक्टूबर को 35 रुपे किलो हो गई उतरी करनाटक के हुबली बजार में जहां खरी प्याज की फसल की कटाई की जा रही है उसत कीमते 16 सितंबर को 8 रुपे प्रति किलो से बढ़कर 16 अक्टूबर को 14 रुपे प्रति किलोग्राम हो गई उपभोगता मामलो के मंतराले ने उन राजियों में बफर स्टॉक से प्याज देने शुरू कर दिया है जहां कीमतें अकिल भारतिय औसत कीमतों से उपर चल रही है मंतराले ने एक प्रेस विज्यप्ती में कहा है कि 2021-22 के लिए बनाए गई 2,08,000 टन बफर स्टॉक में से 67,357 टन प्याज 12 अक्टूबर तक जारी की जा चुकी है कुछ क्टि अक्टूबर तक जारी कीमतें अक्टूबरे ओपर 11 अच्पीश की में से 39,357 टन बफर स्टूबर तक जारी कीमतें लिए तक जारी कीमतें प्याज़